बिस्मिल्लारमान रहीम वालकम टू दो वीडियो सेशन केंटर पॉब्लिशर्स दियर स्टूडेंट्स फॉर कम्प्लीट अंडिस्टेंडिंग आफ जेनल साइंस क्लास त्री यू नीड दो फॉल्विंग फॉर बुक्स दो फस्ट वन इस जेनल साइंस सीएसे सीरीज केंटर पॉब्लिशर्स जो के आल लड़ी आपके पास हैं इसके साथ ज्यादा बहतर होगा कि चुमके दीज आर समर वेकेशन्स तो आपके पास समर पैक भी मुझूद हो जो एसे लोज आप लोग सीकेंगे जेनल साइंस बुक में उन एसे लोज को कवर करना उनके एक्टिविटी के लिए दिस इस वेरी सपोर्टिंग बुक और इसके पास जो चोती बुक है मेरे प्यारे बचो डाड़ी इस रिसोर्स पैक रिसोर्स पैक हमारे ओफिशल वेब साइट पे अवेलेबल हैं और कोई भी इदर यो पैरेंट्स इदर यो टीचर इदर यो सिब्लिंस कें डाउ लोड और असानी से आप लोग इससे गाईडेंस ले सकते हैं प्यारे बच्चों हमने हैबिटाट चैप्टर पढ़ लिया तोड़ा से एक जलग दुबारह इसको देखते हैं इसके ऑन अर्थ तो हमने देखा इं पॉर्टेंस उफ सन लाइट और इसमें ये देखा कि उसके अंदर पोदे और जो एनिमल्स हैं उन सब को कितनी चीजों की ज़रत पड़ती है प्लांट्स को इनरजी और इसके बाद एनिमल्स को सनलाइट इनरजी और पिर हीमन बिंग्स को कितनी चाहिए होती है उसके बाद प्यारे बच्चों हम मजीद इसको आगे देखते हैं और इसमें हमने देखा about brainstorming activity हमने कर ली और इस activity के बाद हमने habitat पड़ा कि habitat किसे कहते हैं और फिर हमने we studied about four habitats ये four habitats हमने पढ़ लिए हमने details से इसको पड़ा और ये जो habitat हैं इसमें आप लोगों ने polar region habitat पड़ा आप लोगों ने desert habitat पड़ा आप लोगों ने forest habitat पड़ा और sea and river habitat पड़ लिए हमने details हमने पड़ा उसके बाद मेरे प्यारे बच्चों इन habitat के बाद हमने क्या पड़ा इसमें हमने मुक्तलिफ वो activities पड़ लिए कि जिसकी वज़ा से यानि हमने प्यारे बच्चों हमने environmental factor पड़ लिए पहले कि कौन कौनसे factors हैं और उसमें sun light है और उसमें water है उसके अंदर air है उसके अंदर temperature है और soil है ये factors हैं जो habitat को effect करती हैं और उसके बाद हमने adaptation पड़ ल camel की बहतरी ने adaptation ती। उसके बाद हमने fish के बारे में adaptation पड़ ली और fish के बाद हमने polar bear के बारे में adaptation पड़ ली। these are very interesting topics my dear students और इसके बाद cactus के बारे में पढ़ा और उसके बाद हमने lotus के बारे में पढ़ा जो के plant है aquatic plant है पानी में और इसके बाद pine tree के बारे में हमने adaptation पढ़ ली उसके बाद some activities which affect habitat जो habitat को नुक्सान देती है और इसमें सबसे बढ़के water pollution और दुसरे नमबर पे क्या था deforestation उसके बाद मेरे प्यारे बच्छों हमने effect of polluted water पढ़ा और effect of deforestation भी पढ़ा उनके असरात क्या है environment पे और हमने उसके लाव कुछ और activities के बारे में बात की now we are going towards exercise और मुझे यकीन है कि अगर आप लोग इसको एक जलक पिर पढ़ें और पिर exercise की तरफ आ जाएं so I am dead sure that you will be solving exercise as per the rule of business exercise तुम लोगोंने करना है I'll be here with you I'll be just supporting you and see the first one choose the correct option against each statement पहले statement दिया हुआ है और उसके बाद options है कौन साफन सही है उसको आप लोगोंने encircle करना है needle shape of pine leaves help to any needle-like shape क्या reduce air loss reduce intake of sunlight reduce water loss very easy do it connect it और उसके बाद habitat of cacti cacti को जाएं भी टाट तर डेसर ता फ्रेश वाटर ता तंड रहा ता बड़ा साने टका टक कर लो मारे फ्यारे बच्छो उसके बाद रिच्वाद रिच्वार ग्रोंने वार्टर सर्फेस वाटर सर्फेस हमने एक प्लांट को देका था वह रोस था यह वह जस्मीन था यह वह लोटस था बड़ा साने प्यारे बच्छो और इसके बाद सेट में नबर फोर विच्वाद फॉल्विंग एनिमल्स यूज सी आइस टो हंट सी इल्स इन दा आर्क्थिक ऑशन तो देखें पिछे केमल नो केमल के दर था पिर पॉलर बियर पड़ा था काउ पड़ा था तो बहुत असान है यह नहीं आपके लिए बहुत असान सवाल बनाया है फिफ्ट नमबर पे जाते हैं लिडिंग काज अफ डिफॉरेस्टेशन इस अग्रिकल्चर माइनिंग या इंडस्ट्रीज आप लोगों ने डिफॉरेस्टेशन में पढ़ा था इन में से एक आप्शन सही है वो तुम लोग कर लो उसके बाद एडप्टेशन आफ केमल हम इस अगैंस्ट वाट यनी किस वज़े से केमल हम क्या किसी में फाइदा देता है उसका फाइदा क्या होता है जो करेक्टिव कर लो बड़ा असान है और उसके बाद लेंड हैबिटाट डिस्ट्राइड डियू टू पलूशन रें या प्लन्टेशन ये भी बहुत असाने ज कौन सी चीज़ खराब करती है डेम्स बनने से पानी वेस्ट पैंकने से या वाटर फिल्ट्रेशन से तो यह तो और असान है स्टेट में नवर नाइन देखके दो मैचर ठ्रेट इन पॉलर रेजिन हैबिटाड एज हैवी विंड एक्स्ट्रीम कॉल्ड या ग्लेशर आप लोग उने पॉलर रेजिन हैबिटाड पड़ा था उसमें सबसे ठ्रेटन चीज़ किया है जो उसको जो प्लांस को एनिमल को नुक्सान देती है इसको आप लोग कर लें उसके बाद कमिंग टुवर्ड्स टैन वाइज वाइज वाडर इंपार्डन फॉर लिविंग बिंग अं कौन कौन से सही है पानी क्यों जरूरी है इत रिगलेट बादी टेंपरेचर यह इच मैंटेंस किन कलर यह इच एट कंट्रिबूट त दबारी वेड देख लो दो सही है तीनो सही है एक सही है जो करेक्ट है उसको टिक करो गई तो वर्ड फिल इन द ब्लैंक्स हां बहुत आसान है माई यह स्टूडेंट बाकि आप लोगों ने करने है दा प्लेस वेर एनिमर्ज अर प्लांट लिव इसको डेज हम बार बार पढ़ते रहे उसके बाद तीसरा क्या है देर इस वेली लिटल रेन इन कौन से हैबिटाट में बारिश नहीं होती है पानी कम कौन सी अबिलिटी है कौन सी से लहियत है कि जिसकी वज़े से वो सख्त कंडिशन में भी अपने इन्वार्मेंट के साथ डॉप्ट कर लेता है अके वर इंट्रेस्टिंग वन आँ यहां पर मैं तोड़ी तोड़ी हैल्प करूं या ना करूं के निड़ोइट अके आई डि किस हैबिटार्ट से हैं आप लोग उने इसको देखा था किक्ताय की तरह आप लोग इसको देख लें किस हैबिटार्ट से है आप लोग पोलर बियर को देख लें किस हैबिटार्ट से हैं सी फिश को देखें और लोटस तो आप लोग पढ़ चुके थे और लोटस तो आप फॉरेस्ट फॉलर रेजिन ये नीचे वाले खुद लिखने चलो ये भी मैं हेल्प कर लेता हूं लेकिन आप लोगों ने पढ़ना खुद है मेरे प्यारे बच्छों समझना है इसको ग्राइं आप लोगों इसको कुद करना बडा साने वाई सनाइब इसन्टेंट शोर्स अ अ फलाइफ सस्टेंट अने अर्थ यह निए लाइफ को सस्टेंट करने के लिए चूजरूरी है अप लोगों ने स्टार्ट में पढ़ाता है बडा साने see the second question what is habitat what is the importance of habitat for living organism what are the characteristics of deserts deserts पड़े थे क्या हालात हों होते हैं वहाँ पे गर्मी कितनी होती है पानी कितना होता है बारिशे कितनी होती है और उसके बाद how are pine trees adopted to live in cold weather pine tree को पड़ो उसमें क्या adaptation है जो सख्त सर्दी में भी जी लेते हैं उसके बाद इनलेस्ट आड़े वर्स एक्ट फॉलुशन polluted water on living organism and the sixth one is write the names of two plants and two animals of deserts और उसके बाद polar region पिर फोरे पिर सी and river activity this is interesting this is a question this is an activity so I am sure that you will be doing it my dear students well done do it courageously इसके बाद में आप लोगो के चोटा सा I'll be telling you about the use of workbook the use of normal the use of textbook and the use of summer pack and the use of resource pack so good luck my dear student Allah Hafiz